चौपता पोखरी मोटरमार्ग पर बजूण बैंड के निकट पाँच दिन पूर्व भारी मलबा आने से मोटर मार्ग पर विगत पाँच दिनों से यातायात ठप होने से राहगीरों को आवाजाही करने में भारी परेशानी का सामना करना पड़ा और लोक निर्माण विभाग द्वारा मलबा हटाने के प्रयास तो किए जा रहे हैं, मगर मलबे के साथ भारी बोल्डर के आने के साथ ही खासी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि रविवार की रात को तल्ला नागपुर क्षेत्र में बारिश होने के कारण rudraprayag चौपता पोखरी मोटर मार्ग पर बजूर बैंड के निकट भारी मलबा आने से यातायात बाधित हो गया था और पाँच दिन तक का समय गुजर जाने के बाद भी यातायात बहाल नहीं हो पाया। यदि समय पर मोटर मार्ग पर यातायात बहाल नहीं हुआ तो विभिन्न क्षेत्रों में खाद्यान्न और रसोई गैस का संकट भी गहराता जा सकता है। और इस खबर तमाम जानकारी के लिए हमारे सहयोगी ज्ञानेन्द्र तिवारी इस वक्त देहरादून से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। और जिस तरीके से बात कर ली जाए, लगातार बारिश हो रही है और इसी बीच जो है अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग का क्या कह, कुछ कहना और कहां-कहां जो है ये अलर्ट जारी किया गया है? उपेंद्र, क्या आवाज मिल पा रही है आपको? उपेंद्र, आवाज मिल पा रही है आपको मेरी?
जी।
जी उपेंद्र, जिस तरीके से लगातार बारिश हो रही है और अब इसी बीच जो है मौसम विभाग की तरफ से भी अलर्ट जारी किया गया है, किन किन जिलों में जो है ये अलर्ट जारी किया गया है, एक बार पूरी जानकारी।
देखिए निशा, जिस प्रकार से मौसम विभाग ने सत्रह सितंबर तक जो है जारी किया गया है, जिसमें बागेश्वर, almora, pithoragarh, चंपावत, नैनीताल।
चलिए उपेंद्र, आपका रुख करेंगे, कुछ तकनीकी खराबी आ रही है जिसकी वजह से आपका रुख थोड़ी देर बाद आपसे करेंगे। देखिए तस्वीरें लगातार आप तक पहुंचा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि लगातार हो रही बारिश की वजह से किस तरीके से लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। जो बड़े-बड़े पहाड़ हैं वो खिसक कर सड़कों पर आ जा रहे हैं। और इसी बीच आपको बता दें कि uttarkashi से हमारे संवाददाता महावीर राणा इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। महावीर, किस प्रकार की स्थिति इस वक्त बनी हुई है, क्योंकि जो है बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, uttarkashi में किस प्रकार का मौसम इस वक्त बना हुआ है?
बता दूं, जब तक uttarkashi की बात रात बहुत तेज हो रही थी और दो बजे।
तीन चार बजे से दोबारा से बारिश शुरू हुई थी, जो सुबह दस बजे तक कंटिन्यू चली है और अभी थोड़ा मौसम साफ है। भले ही बादल पूरे छाए हुए हैं, जैसे गंगोत्री यमुनोत्री दोनों धामों में अभी बादल छाए हुए हैं, मगर बारिश रुकी हुई है। रात को बारिश काफी हो गई थी, मगर मार्ग जो है अभी कोई बाधित नहीं है, कहीं पे भी कोई मार्ग बाधित नहीं, मार्ग पूरी तरह से सुरक्षित है। और जैसे कि जो स्थानीय मार्ग है इसमें से दो मार्ग अभी भी बंद है जो कि खोलने के प्रयास किए जा रहे हैं, क्योंकि जो आजकल जो पिछले महीने जो बरसात आई थी उसके कारण मार्ग अवरुद्ध हो गए थे, वो अभी तक सही नहीं हो पाए। उसी तरह अगर मैं बात करूँ जो बारिश जो यहाँ पे बारिश हो रही है उसके कारण यहाँ पे जो नुकसान हो रहा है वो जो है जो अभी जो हमारी कच्ची जो फसल हमारी धान की फसल जो पक चुकी है उसे निकालने में किसान जो है सभी लगे हुए हैं, मगर इस वक्त थोड़ा सा धान की फसल को काफी नुकसान होने की कगार पे है। जिस तरह की मौसम इस वक्त जो है अब जान के कगार पे जो अभी जो है मौसम पूरी तरह से सही होने के कगार पे है, तो उस तरह से अगर देखा जाए तो थोड़ा सा मौसम ठीक है। जो यात्री है यात्री भी आ ही रहे हैं, मगर जो मौसम है डराने वाले, जिस तरह से अभी चार दिन के लिए अलर्ट किया गया है तो उसी तरह से यहाँ पे काफी एहतियात बरते जा रहे हैं। प्रशासन द्वारा सभी को अलर्ट मोड पे रखा गया है।
बिल्कुल महावीर, लोगों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है जिस तरीके से लगातार बारिश हो रही है, और यहाँ के तापमान की अगर बात कर ली जाए कि तापमान में कितनी कमी देखने को मिल रही है?
जी जी, जब तक तापमान की बात है, दो तीन दिन पहले जो है काफी यहाँ पे गर्मी हो रही थी, उमस टाइप की फैली हुई थी, मगर अभी जो है जब बारिश हुई है तो बारिश होने के कारण थोड़ा उमस कम हो गई है, मगर बारिश अभी ठंड तो पैदा नहीं हुई। ठंड जब तक हम बात करूंगा जो गंगोत्री और यमुनोत्री धाम है, दोनों धाम में ठंड तो काफी हो चुकी है, मगर जो निचला इलाका है हमारा जो uttarkashi का है या इधर हम पुरवाला साइड की बात करेंगे तो यहाँ पे अभी तक जो है मौसम कम, ठंड काफी कम नजर आ रही है। और जो लोग हैं, लोगों को जो नुकसान हो रहा है, नुकसान का सीधा सीधा खेती के कारण हो रहा है। जो किसान है यहाँ पे बागवान है उनको काफी नुकसान हो रहा है, क्योंकि इस समय जो है आलू की फसलें निकल रही है तो उनको ले जाने में थोड़ा दिक्कत हो रही है। जो अभी राजमा बोई है उसमें काफी उनको का, काफी खराब हो चुके हैं। जैसे चौलाई है, बारिश के कारण जो है चौराई पूरी तरह से भ्रष्ट हो चुकी है, क्योंकि उसमें जो है कीड़े लग चुके हैं।
हम्म
तो बारिश के होने के कारण इस वक्त जो है फसलों को काफी नुकसान हो रहा है।
बिल्कुल, और इसी बीच देहरादून से हमारे संवाददाता उपेंद्र राणा भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उपेंद्र, सबसे पहले किन किन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है, एक बार इसकी जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाए, और उसके बाद राजधानी देहरादून का क्या हाल है इस वक्त?
देखिए निशा, जिस प्रकार से मौसम विभाग ने जिस प्रकार से येलो अलर्ट जो है वो जारी किया है और 17 सितंबर तक कुछ जिलों में जो है हल्की से मध्यम बारिश होने की जो है वो संभावनाएं जताई गई है। खासतौर पर अगर बात की जाए तो chamoli, रुद्र, chamoli, बागेश्वर, pithoragarh, चंपावत, नैनीताल, ये वो जिले हैं जहां पर ज़्यादातर जो है वो बारिश देखने को मिल रही है और लगातार जो है इन जिलों में जो है वो बारिश हो रही है। हालांकि देहरादून के बात की जाए, मैदानी क्षेत्रों की बात की जाए तो देहरादून में भी सुबह जो है वो काफ़ी तेज बारिश जो है वो देखने को मिली और कल भी जो है इसी तरीके से बारिश जो है सुबह के समय पर देखने को मिली और लगातार जो है यहाँ पर भी हल्की से मध्यम बारिश जो है वो लगातार हो रही है, जिससे तापमान में जो है वो थोड़ा सा गिरावट जो है वो देखने को मिल रही है। हालांकि ये जरूर है कि जो गर्मी जिस प्रकार से जो हो रही थी उससे थोड़ा सा जो है वो राहत जरूर जो है आम लोगों को मिली है। लेकिन दूसरी ओर अगर देखा जाए तो कई जगहों पर बारिश के चलते जो है मार्ग जो है वो बाधित हुए हैं। chamoli के थराली में जिस प्रकार से जो है लगातार बारिश हो रही है तो वहां पर जो है कई गांवों का संपर्क मार्ग जो है वो टूटा हुआ है, जिसको लेकर लगातार जो बीआरओ की जो टीमें हैं वो लगातार मार्ग खोलने पर जो है वो जुटी हुई है। दूसरी ओर अगर पहाड़ों की अगर बात की जाए तो फसलों को काफ़ी नुकसान जो इस बारिश से हुआ है। जिस प्रकार से जो है बागवानी की बात की जाए और जो इस प्रकार से जो धान की फसल जिस प्रकार से जो अब आ रही है आ, उसको भी काफ़ी नुकसान जो है हुआ, क्योंकि तेज बारिश के कारण जो है जो धान की फसल है वो जो है वो टूट रहे हैं। इससे जो है काफ़ी नुकसान जो है किसानों को जो है वो देखने को मिल रही है। साफ तौर पर ये देखा जा सकता है, अभी मौसम विभाग का ये मानना है कि 17 सितंबर तक जो है अभी कई जिलों में जो है हल्की से मध्यम बारिश जो है वो देखने को मिल सकती है। ऐसे में जो chardham यात्रा हालांकि सुचारू रूप से जो है अभी फिलहाल चल रही है, लेकिन यात्रियों को भी साफ दिशा निर्देश जो है वो दिए गए हैं कि वेदर कास्ट देखकर ही chardham की यात्रा करें, किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। ऐसे में सभी को अलर्ट पर रहने के दिशा निर्देश जो है वो दिए गए हैं। ज़्यादा जरूरी है तभी वह घर से बाहर निकलें और जिस प्रकार से यात्री यात्रा जो है वो करें और साथ ही जो टूरिस्ट जिस प्रकार से जो घूमने के लिए आ रहे हैं वो भी वेदर कास्ट देखकर आए, क्योंकि जो uttarakhand की भौगोलिक परिस्थिति है और यहाँ पर जिस प्रकार से बारिश के चलते जो भूस्खलन जिस प्रकार से होती है और मार्ग बाधित होते हैं, ऐसे में सभी को अलर्ट पर रहने के दिशा निर्देश दिए गए हैं। ऐसे में आपदा प्रबंधन की जो टीमें हैं वो पूरी तरीके से अलर्ट पर है। बीआरओ जिला प्रशासन की जो टीमें हैं आ, वो पूरी तरीके से अलर्ट पर है, क्योंकि बीआरओ की ओर से जो है जहां पर भी मार्ग जो है वो बाधित हो रहे हैं आ, वो लगातार जेसीबी और पॉकलैंड मशीनों के जरिए और मजदूरों की मदद से जो है लगातार मार्ग जो है वो खोला जा रहा है, ताकि किसी प्रकार से आम लोगों को और यात्रियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। क्योंकि अभी जो chardham की जो यात्रा है ये अभी पीक सीजन पर चल रहा है और सितंबर अक्टूबर के बाद नवंबर में जो है दीपावली के बाद जो है कपाट बंद होने हैं, तो यानी कि यही एक डेढ़ महीना है बचा हुआ कि जो यात्रा जो है सुचारू रूप से जो है वो चलाया जाए। हालांकि ये जरूर है कि काफ़ी संख्या में यात्री जो है चार धामों की यात्रा जो है वो कर रहे हैं, हजारों की संख्या में जो है यात्री एक दिन में जो है chardham की यात्रा कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सभी को अलर्ट पर रहने के दिशा निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि kedarnath.
हम्म बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद उपेंद्र महावीर हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो हर पल पल की खबर आप तक पहुंचाई है कि कहां पर इस वक्त किस प्रकार की स्थिति बनी, क्योंकि लगातार जो है बारिश का मौसम पहाड़ों में देखा जा रहा है और इस दौरान जो है कई जिलों में अलर्ट भी जारी किया गया है और लगातार हमारे संवाददाता।